दिल्ली हरियाणा सीमा यानी सिंधु और टीकरी बॉर्डर पर किसान प्रदर्शन जारी है। आपको बता दें कि रविवार को किसान संगठनों की मीटिंग हुई है। इस दौरान एक बार फिर से किसानों ने सरकार को चुनौती दी है। फैसले में कहा कि किसान बुराड़ी नहीं जाएंगे और वहां मौजूद अपने साथियों को वापस बुलाएंगे। अब दिल्ली जाने वाले सभी रास्ते ब्लॉक किए जाएंगे। बुराड़ी में किसानों का एक ग्रुप पहले से ही डेरा डाले हुए है। इससे पहले गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि किसान बुराड़ी मैदान पर इकट्ठे हों, इसके बाद उनसे बात की जाएगी। किसान संगठन पहले ही कह चुके हैं कि वे दिल्ली घेरने आए हैं, न तो दिल्ली में घिर जाने के लिए। Union home secretary Ajay Bhalla ने पंजाब के 32 किसान यूनियनों को जल्दी बातचीत के लिए दिल्ली के बुराड़ी बुलाया है। उन्होंने बताया कि जैसे ही किसान बुराड़ी शिफ्ट होंगे, अगले ही दिन भारत सरकार विज्ञान भवन में किसानों के प्रतिनिधिमंडल और मंत्रियों के बीच चर्चा के लिए तैयार है। ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी के मुताबिक अगर सरकार किसानों की मांग को लेकर गंभीर है तो उन्हें शर्तें रखना बंद करना चाहिए। सरकार को ऐसा सोचना बंद करना चाहिए कि उनके बयान किसानों को एक्ट के फायदों के बारे में स्पष्टीकरण दे सकते हैं। हमारी मांगे स्पष्ट हैं, सरकार समाधान के साथ सामने आए। वहीं किसानों के प्रदर्शन पर दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा कि केंद्र सरकार को किसानों के साथ बिना शर्त बात करे, इसमें कोई कंडीशन नहीं लगनी चाहिए। सरकार को बात तुरंत करनी चाहिए। किसान हमारे अन्नदाता हैं, वे जहां चाहें उन्हें बैठने देना चाहिए। वे अपने घरों से कई सौ किलोमीटर दूर आए हैं, उनकी परेशानी देखनी चाहिए। वे खुशी से यहाँ नहीं आए, उन्हें लोकतंत्र में शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात रखने का अधिकार है। उधर उत्तर प्रदेश के किसान भी रविवार सुबह दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर इकट्ठा हुए। ये सभी भारतीय किसान यूनियन के बैनर तले पहुंचे हैं। वे कृषि कानूनों के खिलाफ अपना विरोध दर्ज कराने के लिए संसद भवन जाने पर अड़े हैं। इस बीच पूर्वी दिल्ली के एडिशनल डीसीपी मंजीत श्योराण ने गाजियाबाद में जुटे लगभग 200 किसानों से बात की। डीसीपी ने बताया कि किसानों के साथ बातचीत चल रही है। किसानों से कहा गया है कि हम उन्हें बुराड़ी भेजने के लिए तैयार हैं। किसानों के आंदोलन के कारण दिल्ली से दूसरे राज्यों में जाने वाले लोग परेशान हैं। दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर नाकेबंदी और भारी सिक्योरिटी के कारण उन्हें कोई साधन नहीं मिल रहा है। इस वजह से उन्हें पैदल ही जाना पड़ रहा है। किसान आंदोलन के कारण हाईवे का नज़ारा मिनी पंजाब जैसा हो गया है। ट्रॉलियों को ही किसानों ने घर बना लिया है। यही खाना बन रहा है तो यही नहाने और कपड़े धोने का इंतजाम है। जगह-जगह लंगर लगे हैं, धरने पर बैठे हैं।
खाना बनाने वाले खाना बना रहे हैं। सभी को अलग अलग जिम्मेदारियां दी गई हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.